Hello guys, एक बार फिर से becoming a god teaching by six sisters के पार्ट चौदह में आप सभी का welcome और आप सभी लोगों का दिल से शुक्रिया कि आप लोग मेरा इतना सपोर्ट कर रहे हैं। सो प्लीज गाइस, जो लोग न्यू आए हैं वो प्लीज subscribe एंड लाइक जरूर कर लें और पुराने लोगों को मालूम है क्योंकि मैं आप लोगों से बहुत प्यार करता हूँ। और इसी के साथ चलते हैं आगे। एपिसोड की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है जब अपने हीरो ये लाओ को वहाँ पे एग मिलता है तो उसी के साथ में वहाँ से सीन शिफ्ट हो जाता है और हमको रात के टाइम में दिखाया जाता है। अपना हीरो वहाँ पे उस एग को देखते हुए बहुत ज्यादा एक्साइटेड होके बोलता है, अरे वाह, ये एग तो बहुत कमाल का है और तो और मुझे ऐसा लग रहा है जैसे कि ये मेरी बॉडी की क्यूआई एनर्जी को एब्जॉर्ब कर रहा है। आखिरकार ये किस तरह का स्पिरिचुअल एग है। अपने हीरो की बात सुन के जो मिस जिन होती है हैरान होके कहती है, अरे क्या तुमको सिस्टर ने नहीं बताया कि ये किस तरह का एग है? मिस जिन की बात सुन के जो अपनी थर्ड सिस्टर होती हैं वहाँ पे गुस्से के कारण नहाते हुए गेट खोल के बाहर आते हुए चिल्ला के कहती हैं, ये तुम लोग किस तरह की बात कर रहे हो? बेशक ये एक मेरे भाई के लिए सरप्राइज है जिसे मैं उसे देना चाहती हूँ। अगर मैंने उसे बता दिया तो सरप्राइज कैसा? अपने सिस्टर को इस तरह से बाहर निकलते हुए देख के अपना हीरो हैरान होते हुए चिल्ला के कहता है, अरे सिस्टर तुम किस तरह की लेडी हो? क्या तुम गुस्से के कारण भूल चुकी हो कि तुमने अभी कपड़े नहीं पहने हैं? अपने हीरो की सिस्टर्स को रिप्लाई देते हुए कहती है, अभी अभी लड़ाई में मेरे कपड़े फट गए तो इसीलिए मेरे लिए एक नए कपड़े को ढूंढना थोड़ा मुश्किल है। और तभी दोस्तों में दिखाया जाता है जब वो लोग वहाँ पे लड़ाई कर रहे होते हैं तो उनके घर के बाहर बहुत ढेर सारे असेसियंस बोले तो निंजा बाहर उनका इंतजार कर रहे थे। लेकिन तभी अचानक से अपने हीरो ये लाओ को बाहर खड़े लौंडों के बारे में एहसास हो जाता है और तभी वहां पर वो नोकझोंक को रोकते हुए कहता है, सिस्टर वो लोग आ चुके हैं। अपने हीरो की बात सुन के मिस जिन वहां पर घबराते हुए कहती है, क्या मास्टर ने उन्हें बदला लेने के लिए भेज दिया? और दूसरे साइड में जो अपने हीरो ने अपने सिस्टर को कपड़े दिए हुए थे उस कपड़े को देखते हुए वहां पे गुस्साते हुए कहती है, ये तुमने मुझे कैसे कपड़े दिए हैं? इन कपड़ों को पहनने में मुझे बहुत दिक्कत हो रही है क्योंकि इन कपड़ों में मेरी सेक्सी बॉडी दिखाई नहीं दे रही है। लेकिन जब वो असेसियंस आगे की तरफ बढ़ रहे होते हैं तभी वहां पे मास्टर लाओ अपने हीरो के घर के ऊपर बैठे हुए मजे से दारू पी रहे थे, जिसको देखते हुए उन असेसियन का लीडर अपने मास्टर से कहता है, पीक मास्टर लाओ प्लीज ये लाओ को बाहर आने दें और उससे कहें कि हमारे साथ में चले। लेकिन जैसा कि हम लोग जानते हैं पीक मास्टर लाओ का वो डिसाइपल है। उनकी बात सुनते हुए पीक मास्टर लाओ कहते हैं, अरे मुझे तो देखते हुए बहुत ज्यादा ताजुब हो रहा है कि पीक मास्टर सॉन्ग ह्युंगयू उसको लेने के लिए खुद क्यों नहीं आई और उसने अपने सपोर्टर्स को भेजा यहाँ पर। लेकिन मुझे ये उम्मीद नहीं थी कि, कि उसे ताई सेट के सीक्रेट का बिल्कुल भी पता नहीं होगा। मास्टर लाओ की बात सुन के जो मिस जिन होती हैं वहाँ पे हैरान होते हुए कहती हैं, ये लाओ मेरी जान, मुझे बताओ मास्टर लाओ यहाँ पर किस चीज को प्रोटेक्ट करने की बात कर रहे हैं, क्योंकि ये लोग जितने भी यहाँ पर आए हैं कम से कम मॉर्टल बेस के रिलम पे हैं और तो और उनका इमॉर्टल स्वॉर्ड एरा आसानी से एक पीक मास्टर को मार सकता है, लेकिन सेक्ट मास्टर उन्हें ऐसे ही भेज देंगे क्या? अपने डार्लिंग की बात सुनते हुए अपना हीरो कहता है, वहाँ पे केवल दो लोग हैं जो इस चीज के बारे में बातचीत कर सकते हैं, सॉन्ग हेंग्यो ने इतने सालों में सेक्ट मास्टर का विश्वास जीत लिया है, या फिर मुझे डर है कि ताई सीक्रेट गार्ड भी सॉन्ग हेंग्यो के ग्रुप के होंगे। और उसके ऐसे कहने के साथ में ही दूसरे साइड में जो लोग उनको पकड़ने आए थे वो आगे बढ़ने लगते हैं। उन लोग को आगे बढ़ते हुए देखकर जो मास्टर लाव होते हैं उनके सामने आके कहते हैं, हे लौंडे मेरी बात सुनो, जिसने भी तुमसे कहा है यहाँ आने के लिए वो सच में एक नंबर की आलसी और बेकार औरत है, और तुम उसकी बात सुन के यहाँ पर ये लाओ को ले जाना चाहते हो। और ये बस इस चीज पर निर्भर करता है कि तुम लोगों के अंदर इतना दम है भी कि नहीं। और यहाँ पे दोस्तों उनकी बात सुन के लगता है कि सच में एक नंबर का कठोर लौंडा है ये, बोले तो असली मर्द। मास्टर लाओ की बात सुनते हुए वहाँ पे जो सामने बढ़ रहा था आदमी वहाँ पे घबराते हुए कहता है, ओल्ड मास्टर लाओ आपको कुछ गलत फहमी हो गई है। लेकिन मास्टर लाओ को तो मालूम ही था कि यहाँ पर लफड़ा क्या चल रहा है। लेकिन तभी मास्टर लाओ के सामने मोटू और पतलू की जोड़ी एकदम सामने आ जाती है और फिर वहाँ पर मोटू समझाते हुए मास्टर लाओ से कहता है, ये सेक्ट मास्टर का आदेश था, वो ये लाओ को खुद सामने आकर समझाने की कोशिश करना चाहती थी। और तभी वहाँ पर पतलू कहता है, और तो और तुम लोगों ने थ्री टॉप मास्टर में से उन सभी को मार डाला, क्या तुम लोग सच में यहाँ पर विद्रोह करने जा रहे हो? उन लोग की ऐसी बात सुनने के बाद में जो पीक मास्टर लाओ होते हैं वहाँ पर गुस्साते हुए कहते हैं, तुम बेफालतू के बहाने बनाना बंद करो। अपने मास्टर गुस्से में देखकर और वहाँ के लोगों को देखकर अपना हीरो आगे बढ़ते हुए चिल्ला के कहता है, मास्टर आपको लड़ने की कोई जरूरत नहीं है, मैं उनके सामने जाकर खुद उनसे बातचीत करना चाहता हूँ। और उसके ऐसा कहने के साथ में वहाँ पर सीन शिफ्ट हो जाता है जहाँ पर मोटू पतलू आगे बढ़ते हुए गेट के सामने जाकर कहते हैं, सेक्ट मास्टर हम ये लाओ को यहाँ पर ले आए हैं। उनकी बात सुनते हुए सेक्ट मास्टर कहती हैं, हाँ ठीक है, उसे अंदर आने दो। और जहाँ पर सेक्ट मास्टर के आवाज सुन के अपना हीरो उनको ग्रीट करते हुए कहता है, सेक्ट मास्टर मैं आपके सेक्ट का एक सीखने वाला डिसाइपल ये लाओ हूँ और मुझे आपसे मिलने में बहुत ज्यादा खुशी हुई। जब अपना हीरो अंदर आया होता है तो दूसरे साइड में जो सेक्ट मास्टर होती है वहाँ पर दो लड़के के थ्रू बड़े आराम से अपने आप को नहलवा रही थी, क्योंकि दोस्तों सेक्ट मास्टर है यार, कुछ तो रंगबाजी चाहिए कि नहीं चाहिए। और फिर वहाँ पर अपने हीरो की बात सुनते हुए रंगबाजी में कहती है, <laughs> क्या कहा तुमने कि तुम यहाँ पर सीखते हो? और तो और मुझे याद है दस साल पहले तुम तो वही एक नंबर टैलेंट वाले डिसाइपल थे ना, क्यों मैंने सही कहा ना? और तो और मुझे ऐसा पता चला है कि तुम बहुत बड़े बेवकूफ हो, तुम इन दस सालों में कुछ भी नहीं सीख सकते। उनकी ऐसी बात सुन के और उनको ऐसे नग्न हालात में देखने के बाद अपने हीरो के वहाँ पसीने आ रहे थे और तभी वहाँ पर वो घबराते हुए और शर्माते हुए अपने मन में कहता है, धत तेरे की, सेक्ट मास्टर सच में यहाँ पर नहा रही हैं, आखिर वो नहाते समय यहाँ पर मुझसे क्यों बात करने के लिए कह रही थी। अपने हीरो को इतना शर्माते हुए देखकर और दोस्तों वहाँ पे इतना सोचते हुए देखकर सेक्ट मास्टर वहाँ पर हंसते हुए कहती हैं, मुझे पता है कि तुम इस समय क्या सोच रहे हो, लेकिन पक्के तौर पर तुम इस समय मुझे नहाते समय पूरी तरह से नहीं देख पाओगे। और लेकिन बात सिर्फ इतनी सी है, मैं हर दिन इसी समय यहाँ पर नहाने के लिए आया करती हूँ और तुम इसी समय पर यहाँ पर आ पहुँचे, तो फिर मैं अपने टाइम को क्यों बदलूं। जब वो लोग अंदर बातें कर रहे थे, दूसरे साइड में गेट के बाहर खड़ी हुई पीक मास्टर सॉन्ग और जो दूसरा बंदा होता है जिसके बारे में अभी नहीं बताया गया है, वो लोग इन लोग की बातें सुन रहे थे। और तभी वहाँ पर जो मोटू होता है पीक मास्टर सॉन्ग के पास बहुत ज्यादा क्लोज आते हुए उनसे फ्लर्ट करते हुए कहता है, ये लाओ अंदर चला गया है। और तो और सेक्ट मास्टर इस समय सबसे कमजोर हुआ करती हैं, और तुम बताओ इसके अलावा तो फिर इसके लिए। लेकिन तभी वहां पर उनको आवाज आती है, सीनियर अब समय आ चुका है। और उस आवाज को सुन के वो लोग वहां पे हैरान हो गए थे। और जब पतलू आसमान की तरफ देखता है तो वहां पे चांद एकदम लाल कलर का पहुंच गया था, जिसको देखते हुए वो कहता है, अरे ये तो देखो, आज तो आसमान में जो चांद है खूनी रंग में बदल गया है। और उन लोग के बीच में दोस्तों क्या बातचीत हुई आगे हमें अभी नहीं बताया गया है। और फिर हमारा सीन शिफ्ट होके सेक्ट मास्टर की तरफ आ जाता है, जो कि वहाँ पर अपने हीरो से आगे कहती है, अच्छा तो तुम्हारा मतलब है कि जो चारों के चारों पीक मास्टर थे वो अपनी टेक्निक को प्रैक्टिस करते हुए वहाँ पर मारे गए। उनकी ऐसी बात सुन के अपना हीरो उनको बताता है, हाँ मैडम बिल्कुल आप सही कह रही हैं। लीडाओ सेट ने पिछले कुछ सालों में बहुत ढेर सारे बड़े और छोटे सेट को नष्ट कर दिया है और अब वो ताई सेट के लिए एक बहुत मजबूत दावेदार बन गए हैं। और तो और नाइन पीक ताई सेट के पास सच में चार पीक मास्टर थे जो कि लीडाओ सेट में साथ में कॉन्टेक्ट करते थे और तो और लीडाओ सेट के मास्टर का काम भी करते थे। अपने हीरो की बात सुनने के बाद जो सेक्ट मास्टर होती हैं वहाँ पर नहाते हुए एकदम आराम से कहती हैं, तुम जो मुझसे बातें कर रहे हो पीक मास्टर सैंग हुंगियो ने मुझसे ऐसा बिल्कुल भी नहीं कहा, वो तो बस मुझसे ये कह रही थी कि तुम इंपीरियल बीस्ट मास्टर के साथ में मिलकर उनके पीक मास्टर को तुमने खत्म कर दिया। और इस बात को कहने के बाद में वहाँ पे वो गुस्साते हुए अपने हीरो की तरफ देख के कहती हैं, और तुम अब मुझसे ये कह रहे हो कि उन लोगों ने डाओ सेट के साथ में मिली भगत की और तुम्हारे ऊपर अटैक करने की कोशिश करी। सेक्ट मास्टर की बात सुन के अपना हीरो वहाँ पे हंसते हुए कहता है, क्या आपके पास कोई सबूत है कि मैंने जो कि यहाँ पर बस सीखने आया था तीन पीक मास्टर को यहाँ पर मार सकता हूँ? और तो और मैं आपकी इस बात को एक्सेप्ट नहीं करूंगा। अपने हीरो की बात सुन के जो पीक मास्टर होती हैं वहाँ पर पलट के उसकी तरफ देखते हुए कहती हैं, मेरे ना चाहते हुए भी तुम इस दस सालों में इस सेट के अंदर एक डिसाइपल के रूप में थे और इस बीच तुमने अपनी स्किल को सुधारा बल्कि अपनी स्किन को भी बहुत ज्यादा मजबूत कर लिया। और जैसे वहां पर सेक्ट मास्टर ने इस बारे में बोला होता है, जो उनके ऊपर की तरफ दोस्तों खिड़की या जो भी चीजें होती हैं वो वहां पर टूटना स्टार्ट हो जाती हैं, उनके ऊपर तीरों का अटैक होने लगता है। और उन तीरों का अटैक इतना ज्यादा होता है दोस्तों, जो उनकी सेविकाएं होती हैं उनको नहलाने वाली उनके ऊपर भी जाकर वहां पर लगने लगती हैं। लेकिन किसी तरीके से जो सेक्ट मास्टर होती हैं वहां पर अपने आप को बचा रही थी।
और अगले पल ही एक तीर जो होता है, जो उनकी सेविका थी, जो उनको नहलाती थी, उसके हाथ पर जाके लगती है और ऐसा होने के कारण उसके हाथ में वहां पे पॉइजन फैल जाता है, जिस चीज को देखते हुए वो वहां पे घबराते हुए बुरी तरह चिल्लाने लगती है। जब अपना हीरो ये लाओ उस अटैक के ऐसे इम्पैक्ट को देखता है तो तुरंत वहां पे आगे बढ़ते हुए सेक्ट मास्टर को बचाने की कोशिश करते हुए कहता है, नहीं ये बहुत खराब हुआ, ये तीरें तो बहुत ज्यादा जहरीली हैं। और जब सेक्ट मास्टर अपने ऊपर ऐसे होते हुए हमलों को देखती हैं तो वहां पर गुस्साते हुए कहती हैं, ये नपुंसक के पिल्ले हरामखोर, इनकी हिम्मत कैसे हुई टीआई सेक्ट के ऊपर इस तरह से जंगली अटैक करने की। लेकिन तभी दूसरे साइड जो अपना हीरो होता है वहां पर उनको बचाने के लिए आगे की तरफ खूब जोर से बढ़ रहा था और जब वो वहां पर उनके पास पहुंचता है तो एकदम से उसकी आंखों के सामने कुछ गोल गोल सा और सॉफ्ट सा आ जाता है और इतने ज्यादा बड़े और गोल गोल सॉफ्ट से बलून को देखने के बाद वहां पर वो बुरी तरह हैरान हो गया था। उसके नाक से पानी के अंदर बुरी तरह खून निकलने लगता है। और दोस्तों क्या अपना हीरो सेक्ट मास्टर को बचा पाएगा या फिर वहां पर जो उनके ऊपर सीक्रेट अटैक हुआ है उनके कारण वो दोनों मारे जाएंगे, ये सब हमें नेक्स्ट एपिसोड में पता चलेगा। अगर आपको मेरा वीडियो एक्सप्लेनेशन पसंद आया है तो प्लीज गाइस दिल से एक रिक्वेस्ट करता हूँ यार, एक लाइक subscribe जरूर करके जाइएगा। और आप सभी का दिल से शुक्रिया यहाँ तक सपोर्ट करने के लिए। और इसी के साथ मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट एपिसोड में। Thank you for watching my video, love you all.